Welcome back, I am Rajkumar Sharma. आज के वीडियो में हम ऐसी Sales techniques के बारे में बात करेंगे जिनका इस्तेमाल हर बड़ी कंपनी करती है। कहने को तो ये छोटी-छोटी Sales techniques है, लेकिन इनका असर इतना बड़ा होता है कि ये टेक्निक्स अगले दिन से ही आपकी Sales को एकदम से इंक्रीज करना शुरू कर देती है। तो चलिए जानते हैं इन टेक्निक्स के बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। देखिए, पहली टेक्निक्स है रिबेट्स। रिबेट्स का क्या मतलब होता है? मान लीजिए आपका कोई प्रोडक्ट है जिसका प्राइस है हंड्रेड, तो आपको इस प्राइस को थोड़ा सा कम करना है, हंड्रेड से नाइन्टी एट कर दीजिए। और ये चीज़ आपको कस्टमर को बतानी नहीं है, ये आपको उसे शो करनी है। आपको अपने प्रोडक्ट पर या अपने एडवर्टीजमेंट पर ये चीज़ दिखानी है कि पहले प्राइस हंड्रेड था, उस पर कटस लगाया, उसके बाद अब प्राइस नाइन्टी एट है। आपने काफ़ी ऐसी बड़ी-बड़ी कंपनियों के एडवर्टीजमेंट देखे होंगे जिनमें वो अपने प्राइस को इस तरह से शो करती है कि पहले प्राइस इतना था और अब इतना है। तो ये चीज़ कितनी असरदार है इसका अंदाज़ा आप इसी से लगा लीजिए कि जब बड़ी-बड़ी कंपनीज भी अगर इस टेक्निक को इस्तेमाल कर रही है तो उन्हें कुछ फ़ायदा होता होगा, तभी तो इस्तेमाल कर रही है। तो इसे आप अपने बिजनेस में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी टेक्निक है डायरेक्ट डिस्काउंट। मान लीजिए आपके प्रोडक्ट का प्राइस है हंड्रेड, आपको इस हंड्रेड पर किसी तरह का कोई डिस्काउंट नहीं देना। आपको पहले इस प्रोडक्ट का प्राइस थोड़ा सा बढ़ाना है, हंड्रेड से वन ट्वेंटी कर दीजिए, फिर उसके बाद उस पर बीस परसेंट या तीस परसेंट का डिस्काउंट लगा दो। इससे क्या होता है कि लोगों का जो ध्यान है, आपके कस्टमर का जो ध्यान है वो डिस्काउंट पे रहता है, प्राइस पे उनका फोकस नहीं जाता। बड़ी-बड़ी कंपनियां ऐसा करती भी है। आप अगर किसी बड़े शोरूम में जाओगे तो वहाँ पे जो शर्ट वगैरह टंगे रहते हैं उन पे एक टैग लगा है प्राइस का बारह सौ रुपये, तेरह सौ रुपये, और साथ में एक टैग लगा है thirty percent off, forty percent off. तो लोगों को लगता है कि वहाँ से अगर वो आठ सौ रुपये का वो शर्ट ला रहे हैं तो वो काफ़ी फ़ायदे में लेकर आ रहे हैं, जबकि उन्होंने वो आठ सौ रुपये की चीज़ आठ सौ में ही बेची है। उन्होंने पहले से ही उसका प्राइस हाई कर दिया, फिर उसके ऊपर डिस्काउंट लगा दिया। तो जब इस टेक्निक को बड़ी-बड़ी कंपनी भी इस्तेमाल कर रही है तो आप भी करिए ना। अगली टेक्निक है लॉयल्टी डिस्काउंट। इसका क्या मतलब है, ये जो आप डिस्काउंट दोगे ये ऑन the spot नहीं दिया जाएगा। इसमें क्या है कि मान लीजिए, अ, कस्टमर जो है आपके कोई प्रोडक्ट ले गया पाँच सौ छः सौ रुपये के, या मान लीजिए हज़ार रुपये के आपके प्रोडक्ट ले गया, तो उसमें आपने उसको दस पॉइंट दे दिए। अब ये दस पॉइंट से क्या होगा, जब वो अगली बार अगर दोबारा आपके प्रोडक्ट खरीदता है तब वो इन पॉइंट्स को रिडीम करा सकता है, इनका डिस्काउंट ले सकता है। तो इससे क्या होगा कि जो कस्टमर आपके यहाँ से प्रोडक्ट ले गया है और उसको ये पॉइंट्स मिले हैं, तो वो उन पॉइंट्स को रिडीम कराने के लिए या डिस्काउंट लेने के लिए अगली बार दोबारा आपका प्रोडक्ट लेने आएगा। तो एक तरह से ये आपके कस्टमर को आपका आपके लिए लॉयल बना रहा है। तो इसलिए मैंने इसको नाम दिया है लॉयल्टी डिस्काउंट। अगली टेक्निक है प्रीमियम ऑन गिफ्ट। इसका क्या मतलब है, अगर मान लीजिए आप कोई सौ डेढ़ सौ रुपये का प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो उसके साथ कोई पाँच रुपये दस रुपये का प्रोडक्ट फ्री दे दीजिए। आप देखते भी हो ऐसे एडवर्टीजमेंट कई बड़ी कंपनियों के जिसमें वो कोई बड़ा प्रोडक्ट देती है और साथ में एक छोटा प्रोडक्ट फ्री देती है। तो ये स्कीम भी बहुत ज़्यादा काम आती है क्योंकि ये भी आपकी Sales को कई गुना बढ़ाती है। अगली टेक्निक है क्वांटिटी डील। आपने देखा होगा कि जब आप साबुन लाने जाते हो तो अगर आप चार साबुन लेते हो तो एक साबुन उस पर फ्री मिलती है। तो ये क्या चीज़ है, क्वांटिटी डील। तो ये भी एक तरह की टेक्निक है कि अगर आप हमारे इतने प्रोडक्ट लेते हो तो उस पर आपको एक प्रोडक्ट फ्री मिलेगा। तो इस टेक्निक का भी आप अपने बिजनेस में इस्तेमाल कर सकते हो, बड़ी कंपनियां तो कर ही रही है। अगली टेक्निक है लक्की ड्रॉ। आपने काफ़ी बार टीवी में ऐसे एडवर्टीजमेंट देखे होंगे जिसमें कहा जाता है कि ये प्रोडक्ट खरीदिए, अंदर जो कोड निकलेगा उसे एसएमएस करिए, जिससे कि आप लक्की ड्रॉ में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। इसमें अगर आप विनर बनते हैं तो आपको इस सेलिब्रिटी से मिलने का मौका मिलेगा या आपको ये इनाम मिलेगा। तो इससे क्या होता है कि कस्टमर जो है ये इनाम के चक्कर में या उस सेलिब्रिटी से मिलने के लालच के चक्कर में वो उस प्रोडक्ट को खरीद लेता है। तो इस तरह के जो लक्की ड्रॉ स्कीम है ये भी आपकी Sales को काफ़ी जल्दी इंक्रीज करती है। अगली टेक्निक है पैकेज्ड प्रीमियम। इसका क्या मतलब है कि आपने अपने प्रोडक्ट के अंदर कोई छोटा प्रोडक्ट जो है वो फ्री दे दिया। जैसे एक तो होता है कि हम प्रोडक्ट के साथ में फ्री दे रहे हैं, लेकिन इसके अंदर क्या है कि हम प्रोडक्ट के अंदर एक दूसरा प्रोडक्ट कोई छोटा जो है वो फ्री दे रहे हैं। जैसे एग्जांपल देता हूँ आपको, बच्चों के लिए जो पाँच पाँच रुपए के क्रैक्स, ओ एस वगैरह, ये जो इस तरह के प्रोडक्ट आते हैं, उनके अंदर प्लास्टिक के छोटे छोटे टॉयज़ निकलते हैं। तो काफ़ी बार बच्चे सिर्फ उन टॉयज़ के लिए वो प्रोडक्ट खरीद लेते हैं। तो इस तरह की स्कीम भी जो है आपकी Sales को काफ़ी जल्दी इंक्रीज करती है। अगली टेक्निक है यूजेबल बेनिफिट। इसका क्या मतलब है, मान लीजिए कोई कस्टमर अगर आपके हज़ार रुपये के प्रोडक्ट ले जा रहा है तो उस पर आपने उसे एक मूवी टिकट फ्री दे दी, तो इस मूवी टिकट को वो यूज़ कर सकता है, वो मूवी देख सकता है। तो इस तरह के जो बेनिफिट आप अपने प्रोडक्ट के साथ में देते हैं तो वो कस्टमर के लिए यूज़फुल होते हैं। तो इस टेक्निक का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगली टेक्निक है कंटेनर प्रीमियम। मतलब हम अपने प्रोडक्ट को इस तरह के कंटेनर में या इस तरह की पैकेजिंग में दे रहे हैं कि उस प्रोडक्ट को यूज करने के बाद कस्टमर उस कंटेनर को भी यूज में ले सकता है। जैसा कि आप साइड में देख सकते हैं कि इन प्रोडक्ट्स को यूज करने के बाद इनके जो कंटेनर है उन्हें भी यूज में लिया जा सकता है, तो जो कि एक कस्टमर के लिए एडिशनल बेनिफिट है। तो इस टेक्निक को बोलते हैं कंटेनर प्रीमियम। और अब जो आखिरी टेक्निक है वो है रिफंड। मतलब आप अपने प्रोडक्ट के साथ में कुछ इस तरह की पॉलिसी बनाकर दे सकते हैं कि अगर ये प्रोडक्ट आपको पसंद नहीं आता है या इसमें किसी भी तरह की कोई दिक्कत आती है तो आप इसे रिफंड कर सकते हैं। या आपको अगर अपने प्रोडक्ट पर इतना विश्वास है कि इस टाइम लिमिट तक इसमें किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं आ सकती, तो आप उस टाइम पीरियड तक उसमें गारंटी दे सकते हैं और या वारंटी की पॉलिसी भी बना सकते हैं। तो ये थी वो 10 Sales techniques जिनका इस्तेमाल आज हर बड़ी कंपनी कर रही है।
तो इनमें से जो टेक्निक्स आपको अपने लिए यूजफुल लगती है उसे अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करिए और अपनी Sales को इंक्रीज करिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को व्हाट्सएप फेसबुक पर सबके साथ शेयर करिए।